हेलो फ्रेंड्स, Bhalaria Talks में आपका स्वागत है। मैं हूं मच्छिंदर भलारिया और आज मैं वीडियो बना रहा हूं अपने घर के टेरेस पे, छत पे बैठ के। और थोड़ा सा अपने चैनल में चेंज किया है मैंने, तो जो सोशल इश्यूज़ हैं या कुछ ऐसे मुद्दे जो सोशली अफेक्ट करते हैं लोगों को, पीपल को, इस देश को, उनके बारे में डिस्कस किया करे, किया करेंगे। तो सबसे पहला जो टॉपिक आज का है वो है कोरोना वायरस को लेकर के। वीडियो मैं अपने फ्रंट कैमरा से बना रहा हूँ आज, ठीक है, और बहुत ज़्यादा एडिटिंग मेरे को आती नहीं है तो प्लीज़ मेरे को माफ़ कर देना। लेकिन बात करते हैं आज कोरोना वायरस पे। कोरोना वायरस ने पूरे वर्ल्ड को हिला दिया और हमारी कंट्री को तो उसने काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। लोग काफ़ी परेशान हुए हैं, लोगों को बहुत परेशानी हुई है। लेकिन ऐसी परेशानी में, ऐसे समय में भी हमारे देश में कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने मतलब जिनको बिल्कुल भी शर्म लिहाज है ही नहीं, जो इस देश को पूरी तरह से लूटना चाहते हैं। तो उन्हीं में जो सबसे पहले नंबर पे आते हैं वो हमारे देश के पॉलिटिशियन। भैया उनका तो काम है पब्लिक को लूटना, उनका काम है पब्लिक को तबाही के रास्ते पे पहुंचाना। उन्होंने तो कोई कसर नहीं छोड़ी है, ना वो छोड़ते हैं कभी। बस आ करके चैनल पे बड़ी बड़ी बातें करेंगे, एक दूसरे से लड़ेंगे, न्यूज़ वाला भी वही दिखाएंगे और ख़त्म। लेकिन कहानी क्या है कि इन पॉलिटिशियंस के अलावा भी बहुत सारे लोग हैं। पहले तो इन पॉलिटिशियन की एक चीज़ ये है, एक कहता है मैंने ये बांटा, दूसरा कहता है मैंने ये बांटा। भाई किसको बांटा? और बांटा भी तो आपने उन लोगों को बांटा जिनके पास ऑलरेडी था, जिनके अपने मकान हैं, जिनको उससे कोई परेशानी नहीं हुई, उनको बांटा। भर भर के टेम्पो आते थे, जो भी आता था, जितना भी वो लोग बांटते हैं, जितना वो सौ परसेंट होता है तो उसमें से बीस परसेंट वो बांटते हैं, वो भी उन लोगों में जाता है जिनके पेट ऑलरेडी भरे हुए हैं। कितने मजदूर, कितने ऐसे लोग हैं जो किराएदार थे, जिनके पास खाने के लिए नहीं था, वो लोग पैदल पैदल अपने गांव चले गए कई मीलों तक। लेकिन इनको बिल्कुल भी शर्म लिहाज नहीं है। अगर इन्होंने सब कुछ बांटना ही था तो बेचारे उन लोगों को रोक के खिलाते, टेंट लगा लेते, जैसे मर्जी वैसे करते। लेकिन नहीं, इन्होंने तो जिन बंदों के ऑलरेडी राशन कार्ड थे, जिनके अपने घर हैं, उन लोगों को बांटा। जो यहाँ से भूखे बेचारे मज़दूर चले गए हैं इतनी दूर, कोई यूपी का था, कोई बिहार का था, उन लोगों से पूछो वो अपने गांव कैसे पहुँचे हैं। अब बात करते हैं पब्लिक की। भाई पॉलिटिशियन तो पॉलिटिशियन, लेकिन अब इस देश में कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने बेसिकली जिनको बिल्कुल भी शर्म लिहाज है ही नहीं। उनमें कई आते हैं दुकानदार, दुकान वाले, जो चीज़ दस रुपए की वो बीस रुपए की बेची, जो पंद्रह की है वो तीस रुपए की बेची, तीस की नहीं तो बीस की बेची। मतलब दबा के मार्जिन भैया, यही मौका है, राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, अंत में पछताएगा जब दे जाएगी छूट। तो इन लोगों ने सोचा भैया जितना भी पैसा है ये इसी टाइम पे अभी मौका है, इसको कमा लो। लेकिन यार इन लोगों की इतनी भी शर्म नहीं है कि यार कितना कमा लोगे, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, छः महीनों में क्या सारी ज़िंदगी के लिए रख लोगे? मतलब इसके बाद तुम्हें मौका ही नहीं मिलेगा कमाने का।
ऐसे ही कई ट्रांसपोर्टर हैं, कई लोग तो फिर भी अच्छे हैं, कई लोगों ने नहीं जा, अगर किसी ने अपने कोई फंसा हुआ है, उसने अपने गांव जाना है तो दस हज़ार रुपये बनते हैं तो बीस हज़ार रुपये ले लो, ठीक है। राशन की दुकानों में तुम्हारे घर में अनाज है तो भाई रहने दो, दूसरा बंदा ले लेगा। नहीं भाई, ले करके जितना मिल रहा है बस रख लो, ज़रा भर के रख लो, तीन चार महीनों में ही खाना है, उसके बाद तो शायद अनाज इस देश में मिलेगा ही नहीं। और कुछ ऐसे भी जो बुद्धिजीवी हैं हमारे देश में, लोग हैं हमारे देश में, जैसे कि जावेद अख्तर, दीपिका पादुकोण, ऐसे ऐसे लोग हैं जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जो जेन्यू में ज़रा सा बवाल हो जाए भैया तो टूट पड़ते हैं कि हम सपोर्ट करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, हम देश के नागरिक हैं। भैया जब इस देश के नागरिक को कुछ राइट्स हैं तुम्हारी तो तुम्हारी ड्यूटीज़ भी हैं, लेकिन नहीं, इस वक्त वो बिल्कुल नहीं आएंगे। और लोग इतने बेवकूफ़ कि उनकी फिल्में देखेंगे, उन्हीं को सपोर्ट करेंगे, उन्हीं को लाइक करेंगे। इन लोगों ने इस देश को बर्बाद करने का पूरा जिम्मा उठा रखा है। गवर्नमेंट ने जितना पैसा ये जो राशन बांटा है और जो इन्होंने बेकार की चीज़ों में लगाया है, उतना पैसा अगर ये मेडिकल फैसिलिटीज़ पे लगाते या वो लोग जो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में गए उनको ट्रांसपोर्टेशन में लगाते, तो सब लोग एटलीस्ट अपने घरों में सुखी पहुंच जाते। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखें कि किसको क्या सही लगा, क्या गलत लगा। उसके बाद हमारे देश में कुछ एक लोग ऐसे भी हैं बेचारे जिन्होंने देश को सपोर्ट किया, जैसे कि सोनू सूद, अक्षय कुमार, रतन टाटा, कई लोगों ने, बेचारे ऐसे भी लोग हैं। लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने शायद एक सिंगल रुपया तक नहीं दिया होगा। एक सिंगल रुपया अच्छे खासे कमाते हैं लेकिन एक रुपये का डोनेशन नहीं दिया होगा। डोनेशन के बारे में थोड़ा सा ये है कि कई लोग बार लोग ये भी सोचते हैं कि यार ये पॉलिटिशियन भी खा जाते हैं तो उनको दें क्यों, तो यार आप दूसरे तरीके से सपोर्ट करो। कई लोगों को तो ये बहाना होता है, वो कहते हैं नहीं यार ये खा जाएंगे, देना नहीं है बस। अरे खा जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप दूसरे तरीके से तो दो, जितना है आपके पास हज़ार पाँच सौ जैसे है तुम दो। हम लोगों को जो देना नहीं चाहते, कई लोग उनको बहाना होता है कि यार सरकार भी खाई जाएगी। हाँ मैं भी मानता हूँ कि ये पॉलिटिशियन हैं ऐसे, लेकिन फिर भी कुछ तो लगेगा भाई, कुछ तो तुम्हारे देश के काम आएगा। लेकिन नहीं, ये तो भाई हमें करना ही नहीं होता। तो ये सोनू सूद, अक्षय कुमार, जैसे कि मैंने बोला, इनके जैसे लोग जो हैं बहुत कम होते हैं, बहुत रेयर लोग होते हैं। बाकी जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जो अपने राइट्स के लिए फ़ाइट करते हैं, कहते हैं कि इस देश में रहना मुश्किल है, इस देश में टॉलरेंस नहीं है, फलाना ढिमकाना, ये सारी बातें करते हैं, वो लोग आज कहाँ हैं? सपोर्ट के नाम पे जीरो, पीछे ठेंगा। तो यार हमारी इंसानियत, मेरा जो आज का क्वेश्चन है आप लोगों से वो ये है कि हमारी इंसानियत इतनी गिर चुकी है कि हम एक दूसरे को सपोर्ट भी नहीं कर सकते। हॉस्पिटल में जाओ इतनी बुरी हालत है, यही हो रहा है, जिसकी सिफारिश चलती है उसको एडमिट कर लेंगे, जिसकी नहीं चलती है उसको भाई हटा देंगे।
डॉक्टर्स को जिनको सपोर्ट करना चाहिए हमें, मारा गया कई जगह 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 उनको परेशान किया गया। तो बहुत डिफ़िकल्ट है। हमारे देश में गवर्नमेंट को चाहिए कि भाई ये जो तुम फ्री बांटते हो ना, उससे मच बेटर है कि आप मेडिकल फैसिलिटीज़ और एजुकेशन को देश में फ्री कर दें, जितना पैसा आप वहाँ पे खर्च करते हैं। अच्छा, करते भी कहाँ हैं, जितना ये बोलते हैं मैंने ये मान लो दस करोड़ लगाने के लिए बोलते हैं, उसमें से पाँच छः करोड़ तो यही खा जाते हैं। तो वो जो पैसा है वो कितना लगता होगा, ठेकेदार खा जाएंगे आगे। तो जिस इस देश की नींव भी ऐसी है यार। फिर हम कहते हैं कि हम यार, हम बोलते हैं हम चाइना से मुकाबला करेंगे, चाइना की चीज़ों को इंपोर्ट नहीं करना। अरे भाई, चाइना जिस क्वालिटी जो देता है, जिस उस पे कॉस्ट पे, वो तुम कर पाओगे नहीं, क्योंकि तुम्हें तो मार्जिन ज़्यादा चाहिए, तुम्हें उसमें कमीशन भी चाहिए, तुम्हें उसमें मार्जिन भी चाहिए। तो तुम चाइना का मुकाबला कैसे कर पाओगे यार इस मेंटालिटी के साथ? तो तुम, मुझे नहीं लगता कि इस मेंटालिटी के साथ हम लोग चाइना का जो मुकाबला है वो कर पाएंगे। क्योंकि कहना बहुत इजी होता है कि हम चाइना का प्रोडक्ट नहीं यूज़ करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, लेकिन क्या हम वो कॉस्ट दे पाएंगे चाइना के जितनी चाइना देता है? तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं, ये जब तक हम अपने अंदर चेंज नहीं करेंगे तब तक I don't think कि ये पॉसिबल है कि हम चाइना को बीट कर सकें या हम आत्मनिर्भर जिसको हम बोलते हैं वो हो सकें। उसमें भी आत्मनिर्भर के लिए जो कई जो बिजनेस को जिस हिसाब से बढ़ाना चाहिए, जो न्यू स्टार्टअप को प्रोत्साहन देना चाहिए, वो हमारे देश में बिल्कुल नहीं है। गवर्नमेंट करती नहीं है, और मिलता भी होगा तो उन लोगों को मिलता होगा जिनकी सिफारिश चलती होगी। जो बंदा अपना नया कॉन्सेप्ट लेके आएगा या बिना सिफारिश के जाएगा, उसको तो बेचारे को रोना ही पड़ेगा। और इसमें मरता कौन है? सिर्फ और सिर्फ मिडिल क्लास, क्योंकि नीचे वाला फ्री में लेता है, ऊपर वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ता महंगाई से, और सिर्फ और सिर्फ बर्बाद होता है मिडिल क्लास फैमिली, जो कि बेचारा नीचे जा नहीं सकता, ऊपर जाना उसके बस की नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर वो थोड़ा सा कोशिश करेगा कि भाई थोड़ा सा पैसे कमा के सेविंग करके बच्चों को अच्छी एजुकेशन दें, तो हमारे देश में एक बीमारी लग गई दस पंद्रह लाख रुपए उसके वैसे ही चले गए। एक बंदा उसकी फैमिली में बीमार पड़ गया, उसका वो ऊपर से नीचे वैसे ही डाउन आ गया। तो मिडिल क्लास फैमिली जो बेचारी स्ट्रगल करती है, जो अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन देना चाहते हैं, जो फ्री का नहीं लेना चाहते हैं, जो ग्रो करना चाहते हैं, सारा का सारा बर्डन आकर के जो है वो उनके ऊपर पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नीचे वाले को फ्री चाहिए हर चीज़। और अब तो इलेक्शन भी इस चीज़ पे हो रहे हैं। केजरीवाल, मिस्टर केजरीवाल ने एक नया ट्रेंड ला दिया है कि भैया फ्री दो वोट लो, फ्री दो वोट लो। ये एक नया कॉन्सेप्ट अब आ गया है और अब सारी सरकारें करेगी, कोई भी दूध की धुली नहीं है, चाहे कांग्रेस, बीजेपी या सब ने अब यही करना है कि वोट लेने के लिए नीचे वाले को फ्री दो और मिडिल क्लास से निकाल लो। तो आपका इसमें क्या सजेशन है, प्लीज़ वीडियो में ज़रूर कमेंट करें और नेक्स्ट सोशल इशू जो है वो लेके मैं जल्दी आऊँगा, तो प्लीज़ कमेंट करें।